शे महिने में मोधी को दंडे मारेंगे हैं प्रभू करदे बेरापार ये अल्ला तेरी रहमत है ये अल्ला तेरी रहमत आपके लिए गांदी जी क्रेलर हो सकते हैं हमारे लिए गांदी जी जिन्दगी है मैं 30-40 मिनिट से भोल रहा था लेकिन करंट पहुंचे पहुंचे इतनी देर लगी आप छुपते भी नहीं सामने आते भी नहीं किसान जो होता है ना वो बड़ी गर्भी में ठेद जोज करके तयार रखता है बीज बोता नहीं उस समय सही समय पर बीज बोता है तो अभी जो पिछले दस में से चल रहा है ना वो मेरा खेद जोतने का काम चला सबसे पहले किरन लिज्जु की जुको बदाई देता हूँ क्योंकि उन्होंने जो फिट इंडिया मूमेंट चलाया है कि उस फिट इंडिया मूमेंट का प्रचार पसार अधीर भी बहुत बढ़िया दंशिका वे बाशन भी करते हैं और बाशन के साथ जाज जीम भी करते हैं तो ये फिट इंडिया फिट इंडिया को बल देने के लिए उसका प्रचार पसार करने के लिए मैं मानिय सदस्ते का धन्यवाद करते हूँ स्वामी विवेकान जी के कंदों से बंदूं के फोड़ी गए एक बार कुछ लोग रेल में सफर कर रहे थे और जब रेल में सफर कर रहे थे तो रेल जैसे घदी पकड़ती थी पट्री में से आवाज आती है हम ज़त जानते हैं सफ़ा दुगों है तो वहाँ बैठे हुए एक संत महात्मा थे उन्होंने का देखो पट्री में से कैसी आवाज आ रही है इन निर्जीव पट्री भी हमें कह रही है प्रभू करदे बेरा पार बोले जैको यही आवाज आरे शुनो प्रभू करदे बेरा पार तो दूसरे संत ने कहा नहीं यार मैंने सुना मुझे तो सुनाई दे रहा है प्रभू तेरी लीला अप्रमपार प्रभू तेरी लीला अप्रमपार तो वहाँ एक मौलवी जी बचे थे उन्हों का रे भाई मुझे तो सुनाई दे रहा है दूसरा इन संतों ने कहा भूई आपको क्या सुनाई दे रहा है तो वहाँ कहा मुझे सुनाई दे रहा है ये अल्ला तेरी रहमत ये अल्ला तेरी रहमत तो वहाँ एक पहलवान बेटे थे उन्होंने कहां मुझे भी सुनाई दे रहा है तो पहलवान ने कहां मुझे सुनाई दे रहा है खारबडी करकत कल जो विवे कमेंजी के नाम से कहा गया जैसी मन की रचना होती है वैसा ही सुनाता है आपको ये देखने के लिए इतना दूर नजर करने की जरूरती नहीं थी बहुत पास में है ये सुरेज जी क्यों हस रहे जी कोई राज है वही सुरेज जी कभी आपका भी मुखा आएगा इतना जल्दी मत आज हम कहां है उसका पता तब चलता है कल कहां थे मानिये सदश्या ये कहते है कि ये क्यों नहीं हुआ ये कब होगा ये कैसे होगा कब तक करेंगे ये जब सुनता हूँ कुछ लोगों को लगता हूँ कि आप आलोचना करते हैं मैं नहीं मानता हूँ आप आलोचना करते हैं मुझे खुशी है का आप मुझे समझ पाएं क्योंकि आपको विश्वास है करेगा तो ही करेगा और इसलिए मैं आपके इन बातों को आलोसना नहीं मानता मारदरशक मानता हूँ प्रेज़ना मानता और इसलिए मैं इन सारी बातों का स्वाधत करता हूँ मैं आपका आभारी हो क्योंकि आपने मेरे प्रते विस्वास जताया है ये भी काम हमें करेंगे हाँ एक काम ने करेंगे एक काम एक काम ना करेंगे एक काम ना करेंगे ना होने देंगे वो है आपकी बेरोजगार नहीं हटने देंगे देखिए मैं किसानों से बहुत कुछ सिखता हूँ किसान जो होता है ना वो बड़ी गर्मी में खेद जोत करके तयार रखता है बीज बोता नहीं उस समय सही समय पर बीज बोता है तो अभी जो पिछले दस में से चल रहा है ना वो मेरा खेद जोतने का काम चाहिए अब बराबर आपके दिमाग में जगा हो गई है अब मैं एक एक करके बीच डालूँगा फॉर्माल साक्तर में अजिर अन्य जी मैं ऐसा करता हूँ ऐसा करता हूँ आप एक समय ताय कीजिए आपको जितना कहना है मैं दुबारा बैठ लूँगा क्योंकि ये सब लोग पीछे हस रहे हैं और आपकी प्रतिश्चा को जटका लग अच्छा नहीं है फटर साल की देशी राज़ी की ऐसी रही है कि कोई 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 कांग्रेसी सफिसद नहीं हो सकता हो ही नहीं सकता मैंने कांग्रेस के एक नेता का कल गोशना पत्र सुना उन्होंने गोशना की है कि छे महिने में मोधी को दंडे मारें गया है ये ये बेबा सही है कि ये काम ज़रा कठीन है तो तयारी के लिए छे मेने तो लगते ही है तो छे मेने का समय तो अच्छा है लेकिन मैं भी छे मेने मेने में ताई किया हूँ कि रोज सुर्यनबसकार के संख्या बढ़ा दूँगा ताकि अब तक करीब 20 साव से जिस प्रकार की गंदी गालिया सुन रहा हूँ और अपने आपको गालिक रूप बना दिया है छे महने ऐसे सुनिनमसकार करूँगा कि मेरी पीट को भी हर डंडे जिलने की ताकरवाला बढ़ादा तो मैं आभारी हो कि पहले से अनाउंस कर दिया गया है तो मुझे ये 6 महिना आप एक्सेसाइट बढ़ाने का टाइब दिलेगा मानिया जगी मानिया जगी मैं 30-40 मिनिट से बोल रहा था लेकिन करंट पहुंचे पहुचे इतनी देर लगी एक शायर ने कहा था और शायर ये सिति को बड़े सटिक तरी केथे खूब परदा है खूब परदा है कि चिल्मन से लगे बैठे है कि चिल्मन से लगे बैठे है साथ छुपते भी नहीं सामने आते भी नहीं पबलिक सब जानती हैं सब समझती है